Hello and welcome to Medico Magic. Medico Magic में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं levocetirizine tablet के बारे में। Levocetirizine सिट्रिजिन का ही लेबोरेटरी फॉर्म है और आपको बता दें कि ये मेडिसिन मोस्टली मोंटेल्यूकास्ट के कॉम्बिनेशन के साथ ली जाती है फाइव मिलीग्राम में। Levocetirizine को मोंटेल्यूकास्ट के कॉम्बिनेशन के साथ लेते हैं तो इसका जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा है। बाकी हम इसको प्लेन भी ले सकते हैं, मतलब कि बिना किसी कॉम्बिनेशन के साथ भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम levocetirizine tablet के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, देखने वाले हैं कि ये होती क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है, इसके डोजेस क्या है, इसका यूज़ कहाँ करना है, कैसे करना है, कितनी क्वांटिटी में करना है, कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस एंड ब्रांड्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Levocetirizine tablet की बात करें तो ये एक प्रकार का selective long acting peripheral H one receptor antagonist antihistamine होता है। नॉर्मल लैंग्वेज में बोले तो levocetirizine जो है एक प्रकार की antihistamine मेडिसिन होती है, जो कि सिट्रिजिन का कह सकते हैं एक छोटा भाई होता है और ये सिट्रिजिन से थोड़ा अच्छा एक्ट करती है, मतलब भाई बहुत अच्छा करती है। मार्केट में जो levocetirizine tablet है वो 5 mg और 10 mg के डोजेज में अवेलेबल होती है। मोस्टली जो सब डॉक्टर्स हैं वो 5 mg use करते हैं, 10 mg तो कभी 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 करते हैं जब किसी की एलर्जी लंबे समय से हो और वो जा नहीं रही हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं levocetirizine की कुछ ब्रांड्स के बारे में। मार्केट में वैसे तो बहुत सारे ब्रांड्स अवेलेबल हैं, आप कोई सी भी ले सकते हैं। जेनरिक मेडिसिन भी आती है, आप वो भी ले सकते हैं। अब बात करें कुछ पॉपुलर ब्रांड्स की जो मार्केट में बहुत आसानी से अवेलेबल हैं, वो है livocet और levorid. इसके अलावा कुछ पॉपुलर ब्रांड्स की बात करें तो मोंटेक एलसी जो कि सन फार्मा बनाता है, बहुत ही पॉपुलर है। और एक है मोंटेर एलसी जिसको सिप्ला प्राइवेट लिमिटेड बनाते हैं, और एक है मोंटीकॉप जिसको मैनकाइंड फार्मा बनाता है। जेनरिक ब्रांड के बारे में बात करें तो वो एल हिस्ट के नाम से आती है, जो कि मैंने खुद लोगों को दी है। उसके रिजल्ट भी काफ़ी अच्छे हैं, कम प्राइस में भी आती है और इजीली अवेलेबल भी होती है हर जगह। नेक्स्ट हम बात करें इसके यूसेस के बारे में कि levocetirizine tablet का यूज़ कहाँ पे किया जाता है। तो जैसा कि आपको बताया था कि levocetirizine जो है वो antihistamine मेडिसिन है, तो अलग अलग प्रकार की एलर्जी जो होती हैं उसमें इसका यूज़ किया जाता है। ये एक एंटी एलर्जिक है, मतलब कि हिस्टामिन ब्लॉकर है। एलर्जी क्यों होती है है किसी को? क्योंकि उसकी बॉडी में हिस्टामिन जब निकलता है तो एलर्जी होती है, तो उस एलर्जी को ब्लॉक करने के लिए हम levocetirizine tablet का यूज़ करते हैं। और इसकी यूज़ की बात करें तो जैसे कि आपको seasonal एलर्जी हो गई है, मतलब आपको सर्दी ज़ुकाम हो गया है, तो इसका यूज़ कर सकते हैं। और जब आपको एलर्जिक rhinitis हो जाता है, मतलब कि आपकी बॉडी पे रेड रेड रैशेस हो गया है, उसमें itching हो रही है, इस प्रकार की एलर्जी हो गई है आपकी बॉडी में, तब भी हम levocetirizine tablet का यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ ऑक्यूलर एलर्जी में भी किया जाता है, मतलब कि आपकी आंखों में itching होना, रेडनेस होना, आंखों से आंसू आना, ऐसी कंडीशन में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ हम डर्मेटाइटिस में भी कर सकते हैं, मतलब कि inflammation of the skin, skin में अगर सूजन आ जाए तब भी ले सकते हैं। और हम इसको एक्यूट एलर्जी में भी ले सकते हैं, मतलब कि किसी न किसी चीज़ से एलर्जी होती ही है, जैसे कि किसी को डस्ट से एलर्जी होती है, किसी को किसी खाने से एलर्जी होती है, मतलब कि कोई कुछ खा ले उससे उसको एलर्जी हो जाती है, कोई इंसेक्ट बाइट कर ले उस टाइम पे भी हम levocetirizine tablet का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें levocetirizine tablet के प्रिकॉशंस की, यानी कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है levocetirizine tablet लेते टाइम। अगर आपको किडनी रिलेटेड कोई सीवियर प्रॉब्लम है तो ये मेडिसिन कॉन्ट्रा एडिक्टेड है आपके लिए, आप इसका यूज़ ना करें। नेक्स्ट, आपने अगर कोई अल्कोहल लिया है या कोई सी एन एस डिप्रेसेंट ले रखा है तो उस टाइम आप ये मेडिसिन का यूज़ ना करें। अगर आप उस टाइम फिर भी levocetirizine tablet का यूज़ कर लेते हैं तो ये जो है साइडेशन उत्पन्न कर सकती है। और बात करें प्रेगनेंसी और लैक्टेशन की, तो उस टाइम आप levocetirizine tablet प्रिस्क्राइब कर सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है इसको देने में। छः साल से कम उम्र के बच्चों को ये टैबलेट देनी नहीं है और जो छः साल से ऊपर की एज के हैं वो दिन में एक टैबलेट रात को सोने से पहले ले सकते हैं। खाने के साथ इस टैबलेट को लेना नहीं है क्योंकि इसका जो रेट ऑफ अब्जॉर्प्शन होता है वो कम हो जाता है खाने के साथ, इसलिए उसको खाने के बाद ही लें। खाने के मतलब एक दो घंटे बाद ही लें सोने से पहले। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। वैसे तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, पर कोई ओवरडोज ले लें और लंबे समय से लेता आ रहा है ये टैबलेट को तो इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। उसमें से एक है हेडेक, माउथ का ड्राई होना, नोसिया एंड वॉमिटिंग जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और आपका जी I T भी डिस्टर्बेंस हो सकता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। मैं डॉक्टर सूरज आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहूँगा। आप बस चैनल को सब्सक्राइब रखें जिससे आपको टाइम टू टाइम वीडियो मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।